Hi guys, welcome back to my channel Food Majesty Feed the World. दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट मोहित और आज हम बनाने वाले हैं भंडारे में हलवा जो है किस तरह से बनाया जाता है, तो वो आज हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक छोटी सी इंट्रो के बाद। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि हलवा जो है देसी घी में बनाने वाले हैं और घी जो है हमने दस के जी घी ले लिया है और दोस्तों घी में जो है लगभग आठ के जी सूजी हम ऐड करने वाले हैं। दोस्तों जैसे ही घी अच्छे से गर्म होता है हम सूजी जो है अच्छे से स्ट्रेन कर लेते हैं, जितना भी अनवांटेड मटेरियल है वो निकाल लेंगे। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों इस तरह से जो है सारी की सारी सूजी जो है हम साफ कर लेंगे, अनवांटेड मटेरियल निकाल लेंगे और दोस्तों घी जो है अच्छे से गर्म हो जाएगा और फिर हम इसमें जो है सूजी ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है लगभग आठ के जी सूजी जो है घी में ऐड कर लेंगे। और दोस्तों सूजी को जो है हमें अच्छे से पकाना है। जैसे ही अच्छे से कलर चेंज होना शुरू हो जाता है हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों सूजी जो है मैंने ऐड कर ली है और दोस्तों अब हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है। दोस्तों ध्यान रहे सूजी जो है नीचे नहीं लगनी चाहिए। दोस्तों अगर सूजी नीचे लगती है तो हलवा जो है अच्छा नहीं बन पाएगा। तो इस तरह से जो है कंटिन्यूसली चलाते रहना है और आंच का भी ध्यान रखना है कि आंच ना ज़्यादा तेज होनी चाहिए ना ज़्यादा कम। तो दोस्तों इस तरह से जो है अच्छे से मिलाते रहेंगे और जैसे ही अच्छे से कलर चेंज हो जाता है हम इसमें शुगर ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है चीनी लगभग पंद्रह से सोलह के जी चीनी हम ऐड करने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कलर जो है हल्का सा चेंज होना शुरू हो चुका है। दोस्तों अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक मैंने दे रखा है, आप वहां से जाके मेरी वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कलर जो है अच्छे से चेंज होना शुरू हो चुका है और जैसे ही चेंज हो जाता है अच्छे से हम इसमें जो है शुगर ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं सूजी का कलर जो है अच्छे से चेंज हो चुका है। लगभग पंद्रह के जी शुगर जो है हम इसमें ऐड कर लेंगे और इस तरह से मिक्स करने के बाद जो है हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। दोस्तों पानी ऐड करने के बाद जो है आप देखेंगे जितना भी पानी होगा वो सारा सूजी जो है पी लेगी, मतलब एब्जॉर्ब कर लेगी और सूजी जो है फूल जाएगी और हलवा जो है बनना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से जो है पानी ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और बीच से जो है पलटे से हमें इसे चलाते रहना है ताकि हलवा जो है नीचे ना लगे। और दोस्तों पलटे को चलाते रहना है कंटिन्यूसली।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि हल्का सा थिक होना शुरू हो चुका है हलवा। दोस्तों यहाँ पर जो है हम थोड़े से रेजिन्स या दाख जिसे हम कहते हैं वो ऐड कर लेंगे और दोस्तों थोड़ा सा जो है कोकोनट पाउडर हम इसमें ऐड कर लेंगे। दोस्तों फिर हम इसमें थोड़ा सा जो है कलर ऐड करेंगे ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। तो लेमन येलो कलर हम इसमें ऐड कर लेंगे और उसे जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर जो है कोकोनट पाउडर भी जो है मैंने ऐड कर लिया है, इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद जो है हम थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों कोकोनट पाउडर ऐड हो चुका है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों कलर भी जो है मैंने ऐड कर लिया है और दोस्तों आप देखेंगे कि कितना अच्छा कलर आएगा। दोस्तों इस तरह से अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि कलर जो है कितना अच्छा आया है। हलवा जो है लगभग बन चुका है। थोड़ा सा पानी जो है हम इसमें और ऐड करेंगे और दोस्तों यहाँ पर जो है फ्लेम हम बंद कर लेंगे और ऐसे ही इस तरह से पलटे से चलाते हुए इसे पका लेंगे। और दोस्तों आप देखेंगे हलवा जो है बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से जो है पलटे से चलाते रहेंगे और हलवा जो है अच्छे से बनके तैयार है। दोस्तों आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.